जिसके नाम में भी यशस्वी हो, भला उसे ICC भी कैसे इग्नोर कर सकता है यशस्वी मानने से, क्योंकि अब तो ICC ने भी मान लिया है कि फरवरी के महीने में जिसका सबसे बढ़िया प्रदर्शन रहा वो yashasvi jaiswal हैं। ICC ने Kane Williamson को भी इग्नोर कर दिया, ICC ने Pathum Nissanka को भी इग्नोर कर दिया। यानी आपको याद होगा कुछ दिन मैंने ही बताया था, कुछ दिन पहले एक वीडियो की थी मैंने आप सबके साथ शेयर करी थी कि ICC ने तीन नॉमिनीज सिलेक्ट करे हैं। वो तीन नॉमिनीज थे yashasvi jaiswal, Kane Williamson और Pathum Nissanka, और तीनों में से चुनना था ICC को कि player of the month for the month of February कौन होगा। तो यशस्वी को चुन लिया है ICC ने player of the month for the month of February, क्योंकि यशस्वी की जो दो डबल सेंचुरीज आई, एक तो वाइजैग में आई पहली पारी में और दूसरी राजकोट में आई थी, जो तीसरा टेस्ट था भारत और इंग्लैंड के बीच में राजकोट में जो हुआ था, उसकी दूसरी पारी में यशस्वी ने फिर डबल सेंचुरी लगा दी। दो कॉन्जिक्यूटिव मैचों में अलग अलग पारियों में उन्होंने डबल सेंचुरी लगा दी। ये कौन आजकल का जो 22 साल का लड़का कर सकता है? मतलब यशस्वी ने ये कारनामा करके दिखाया, उन्होंने दिखा दिया पूरी दुनिया को कि किस बैटिंग एबिलिटी से वो बल्लेबाजी कर सकते हैं, क्या कुछ टेम्परामेंट है। और अगर आप इवन बात करें Kane Williamson की, जो कि दावेदार थे उनके साथ साथ, और Pathum Nissanka की भी बात करेंगे, Kane Williamson की बात करें तो Kane Williamson ने भी साउथ अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज में जो है दो मैचेस में दो लगातार शतक भी लगाए थे। और अगर आप इवन बात करो तो पहले टेस्ट मैच में साउथ अफ्रीका के खिलाफ दोनों पारियों में शतक लगाया, फिर उसके बाद दूसरे टेस्ट मैच की दूसरी पारी में फिर शतक लगा दिया। तो ये वाली पारी के आगे ICC ने समझा कि यशस्वी की पारी बहुत बेहतर है, जो दो डबल सेंचुरीज उन्होंने लगवाई, क्या इंपॉर्टेंस है, क्या कुछ है, उसके बारे में बात करेंगे। पर लेकिन अब आते हैं Pathum Nissanka पे। Pathum Nissanka ने तो डबल सेंचुरी लगाई थी अफगानिस्तान के खिलाफ ओडीआई सीरीज़ में, फिर उसके बाद टी ट्वेंटी सीरीज़ जब ओडीआई सीरीज़ के बाद हुई तीन मैचों की, तब भी जो है अच्छा प्रदर्शन करके दिखाया था Pathum Nissanka ने तीसरे ओडीआई में। तो ओवरऑल yashasvi jaiswal को कुल मिलाकर चुना गया player of the month for the month of February. एक तो उन्होंने जो पारी खेली वाइजैग में, पहली पारी में डबल सेंचुरी उन्होंने बनाई, टीम इंडिया काफ़ी मुश्किल पोजीशन में थी, कोई बल्लेबाज ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर नहीं पाया था, तो yashasvi jaiswal खड़े हो गए। तो ये इंपॉर्टेंस दिखाया उन्होंने पारी में कि बाकी बल्लेबाज सफ़र कर रहे थे, बाकी बल्लेबाज रन नहीं बना पा रहे थे वाइजैग की पहली पारी में, तो yashasvi jaiswal ने खुद खड़े होकर जो है डबल सेंचुरी बनाई और ज़बरदस्त कारनामा किया। फिर राजकोट की दूसरी पारी में भी जो है डबल सेंचुरी बना दी, तब तो खैर बाकी बल्लेबाज धीरे धीरे परफॉर्म करके दिखा रहे थे, पर यशस्वी दूसरे छोर से खड़े रहे। तो ये इंपॉर्टेंस थी yashasvi jaiswal की पारी की। इंपॉर्टेंस Kane Williamson की पारी की कम नहीं थी, इंपॉर्टेंस Pathum Nissanka की वो जो डबल सेंचुरी थी अफगानिस्तान के खिलाफ आई ओडीआई सीरीज में, वो भी कम नहीं थी। पर यशस्वी 22 साल का एक खिलाड़ी है, वो जहाँ से आया और जहाँ से उन्होंने फरवरी के महीने में ही तहलका मचा दिया इतना सारा, तो बहुत ज़बरदस्त है। वैसे तो ओवरऑल अगर आप बात करें पांच मैचों की टेस्ट सीरीज में पांचों मैच खेले हैं yashasvi jaiswal ने बतौर ओपनर, और रन्स उनके 400 से ज़्यादा उन्होंने बोर्ड पर लगा दिए। कई रिकॉर्ड भी अपने नाम करे, या जैसे कि सिर्फ 16 पारियों में 1000 रन कंप्लीट कर दिए, तो मतलब fastest Indians to complete 1000 run की टैली में भी दूसरे नंबर पर आ गए, पहले नंबर पे Vinod Kambli हैं। तो ओवरऑल बहुत रिकॉर्ड अपने नाम किए हैं उन्होंने। विराट कोहली को भी पीछे छोड़ दिया कि मतलब किसी एक सीरीज़ में सबसे ज़्यादा रन बनाने के मामले में। और बस मान लीजिए अगर yashasvi jaiswal कुछ बड़ी पारी खेल देते धर्मशाला टेस्ट में भी, तो वो कहीं ना कहीं सुनील गावस्कर की उस पारी के बराबर भी चले जाते या उस सीरीज़ के बराबर भी चले जाते जो उन्होंने वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट 1971 सन में खेली थी, या 1978 वाली सीरीज़ जो वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ उन्होंने रन बनाए थे। हर सीरीज़ में 700 से ज़्यादा रन बना दिए थे सुनील गावस्कर ने। तो अगर ज़्यादा बड़ी पारी हो जाती धर्मशाला में तो वहाँ तक रिकॉर्ड तक भी पहुँच जात, पहुँच सकते थे yashasvi jaiswal. तो कारनामा बहुत बढ़िया था, बल्लेबाजी बहुत बढ़िया करी थी। तो फरवरी में उन्होंने 4 टेस्ट मैच खेले भारत और इंग्लैंड सीरीज़ में, तो चारों में उन्होंने 530 रन बनाए थे। अब सोचिए चारों में 530 बना दिए थे। और कई कई खिलाड़ी ऐसे होते हैं कि वो अपने पूरे करियर में जो है एक सीरीज़ में 500 तक का आंकड़ा नहीं पहुंचा पाते ओवरऑल रन के मामले में। तो yashasvi jaiswal को इसी इंपॉर्टेंस को देखते हुए ICC ने खिताब दिया player of the month for the month of February का। आप कैसे देखते हैं कि यशस्वी को जो खिताब मिला है वो सही दिया है? मैं जानता हूँ मोस्टली आप सब आ, मानेंगे कि बिल्कुल ठीक है, पर लेकिन Kane Williamson और Pathum Nissanka की भी पारी थी, वो तो कई लोग उनके आ, जो है प्रेफरेंस के साथ भी उतर सकते हैं। अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। फिलहाल अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही।